नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि पिछली कुछ वीडियोस से मैं आपको लघु पाराशरी के बारे में बता रहा हूं। लघु पाराशरी जो कि बृहद पाराशर होरा शास्त्र का जो ऋषि पाराशर ने लिखा है, उसका एक स्मॉल रूप है। और उसमें जो 40 से ऊपर कुछ श्लोक दिए हुए हैं, अगर वो आप कर लेते हैं तो समझिए ज्योतिष आप सीख गए। वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसे कहना चाहिए कि गागर में सागर भरा हुआ है लघु पाराशरी इस तरह की चीज। तो लघु पाराशरी के छह श्लोक हमारे हो चुके हैं। आज हम सातवें श्लोक से आरंभ करेंगे। छठे श्लोक में जो बताया था मैंने, वो बताया था कि त्रिकोण के स्वामी और जो हमारे त्रिजटाय भाव के स्वामी होते हैं, तीस छठे ग्यारहवें भाव के स्वामी, वो किस तरह के परिणाम देते हैं अपनी दशा में। आज हम पढ़ेंगे श्लोक सेवन। श्लोक सेवन जो है वो केंद्र के नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह, मैं आपको दिखा देता हूं एक वन प्रेजेंटेशन, तो उससे आपको ज्यादा आइडिया रहेगा। आ, उसमें श्लोक भी आपको बता देता हूं मैं, जो कि लघु पाराशरी में दिया हुआ है। और ये श्लोक नंबर सात है, जिसमें वो कहा गया है ना दिशंति शुभम नृणा। श्लोक सेवन में कहा गया है ना दिशंति शुभम नृणा सौम्या केंद्राधिपा यदि कुराश्चे दशभुम होते प्रबलाशोत उत्तरोत्तम उत्तरोत्तरम। यानी वो ये कहते हैं, पहली लाइन से ये कहते हैं कि जो नेचुरल बेनिफिक प्लैनेट्स हैं, जो नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हैं और जो नैसर्गिक रूप से क्रूर ग्रह हैं, पाप ग्रह हैं या अशुभ ग्रह हैं जिनको बोलते हैं। अब नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह अशुभ ग्रह मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था श्लोक नंबर छह में, फिर भी मैं आपके सामने दोहरा देता हूं कि नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह वो ग्रह हैं जैसे शुक्र है, गुरु है, बुध और चंद्रमा भी रहते हैं। अगर बुध आपका अकेला बैठा हो, चंद्रमा आपका अष्टमी से लेके अष्टमी तक का हो, शुक्ल पक्ष की अष्टमी से कृष्ण पक्ष की अष्टमी तक का हो, पक्ष बली हो, तो चंद्रमा भी शुभ ग्रह कहलाता है। और नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह जो हैं वो वही कहलाते हैं, मंगल है, शनि है, राहु है, केतु है, सूर्य है, ये नैसर्गिक रूप से क्रूर ग्रह या पापी ग्रह कहलाते हैं। तो श्लोक में कहा गया है कि अगर नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह केंद्र के स्वामी हो, यानी उनकी राशि एक राशि केंद्र में हो और वो उसके स्वामी हो, क्योंकि राशि केंद्र में होगी तो वो उसके स्वामी हो गए, अधिपति हो गए, तो उनके रिजल्ट्स, उनकी शुभता खत्म हो जाती है। और नेचुरल मैलेफिक प्लैनेट्स यानी नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह अगर केंद्र के स्वामी हो तो उनकी अशुभता खत्म हो जाती है। केंद्र हमारे हम जानते ही हैं, चौथा, सातवां, दसवां भाव केंद्र होता है। पहले भाव को हम लगन में भी ले लेते हैं, उसमें भी ले लेते हैं, केंद्र में भी ले लेते हैं। तो अब किसी शुभ ग्रह की, जो नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह है, उसकी राशि चौथे, सातवें या दसवें भाव में हो या किसी नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह की राशि चौथे, सातवें या दसवें भाव में हो, तो वो अपनी शुभता या अशुभता खो देता है। इसके बारे में बहुत मत प्रचलित। कई जगह ये कहते हैं कि जो नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हैं, अगर वो केंद्र के अधिपति हों, केंद्र के स्वामी हों, तो वो अशुभ हो जाते हैं, और नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह अगर केंद्र के स्वामी हों तो वो शुभ हो जाते हैं। श्लोक के अंदर ऐसा नहीं कहा। श्लोक के अंदर कहा गया है कि नैसर्गिक रूप से शुभ है और केंद्र के स्वामी हैं तो वो अपनी शुभता खो देते हैं, और नैसर्गिक रूप से अशुभ हैं, केंद्र के स्वामी हैं, तो वो अपनी अशुभता खो देते हैं। अर्थात वो न्यूट्रल हो जाते हैं, स्टेटस लेस हो जाते हैं, ना ऑस्पिशियस रहते हैं ना नो इनऑस्पिशियस रहते हैं, ना तो शुभ का शुभ रहते हैं ना अशुभ रहते हैं। ऐसी स्थिति उनकी बन जाती है। तटस्थ स्थिति से कहते हैं कि भाई ठीक है यार, मैं तो तेरे साथ भी, तेरे साथ भी, इसके साथ भी, उसके साथ भी, ना उसके साथ ना इसके साथ। इस तरह की नेचर उनकी हो जाती है। अब इसके बारे में आपको बताऊंगा। अब इसमें ये भी एक चीज रहती है कि हमको ये तो सोचना नहीं है कि भाई वो नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह है और केंद्र का स्वामी हुआ तो वो अशुभ हो जाएगा, अशुभ तो होगा नहीं, वो अपनी शुभता खो देगा। अब दिक्कत ये है, प्रश्न दिमाग में ये आता है कि गुरु और शुक्र जैसे ग्रह जो नैसर्गिक रूप से बहुत ही शुभ ग्रह माने जाते हैं, अगर वो केंद्र के स्वामी और केंद्र के स्वामी होने से उनके जो रिजल्ट है वो तो खत्म हो गए, नैसर्गिक रूप से शुभ रिजल्ट जो है वो तो उनके खत्म हो गए, ये तो हमने पढ़ लिया क्योंकि वो केंद्र के स्वामी हैं इसलिए शुभ, उनकी शुभता खत्म हो गई। तो भैया वो रिजल्ट क्या देंगे? तो रिजल्ट देने के लिए बहुत सिंपल है कि बृहत पराशर होरा शास्त्र में दशाध्याय में एक श्लोक लिखा है, साधारणम च विशिष्टश्च। वो क्या बोलते हैं कि किसी भी ग्रह के दो प्रकार के फल होते हैं, एक साधारण और एक विशिष्ट फल। वो कैसे फल होते हैं? दो फल। साधारण फल वो होते हैं जो उसके स्वतंत्र कारकत्वों के होते हैं, और विशिष्ट फल वो होते हैं जो जहां वो बैठा होता है, जहां वो देख रहा होता है, जिन भावों का वो स्वामी होता है। स्थान स्थिति वशेन च, कौन से स्थान में है, कहाँ स्थित है, कहाँ देख रहा है, कहाँ वो किस भावों का स्वामी है, उसके हिसाब से विशिष्ट रिजल्ट होता है ग्रह का। तो गुरु और शुक्र, बुध या चंद्रमा अगर केंद्र के स्वामी बन भी गए तो आप घबराइए नहीं कि आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे, रिजल्ट आपको मिलेंगे, लेकिन उनके स्वतंत्र कारकत्वों के रिजल्ट मिलेंगे। अगर किसी कुंडली में गुरु केंद्र का स्वामी है, ठीक है, तो गुरु की दशा के अंदर जिस भाव का वो स्वामी है उस भाव के रिजल्ट तो नहीं मिलेंगे। अगर वो चौथे भाव में बैठा है तो चौथे भाव के रिजल्ट नहीं, सातवें भाव में बैठा है तो सातवें भाव के रिजल्ट नहीं। लेकिन गुरु के स्वतंत्र कारकत्व हैं धन देना, संतान देना, मकान देना, ज्ञान देना, तो ये चीजें आपको मिलती रहेंगी। उनकी दशा में ये चीजें आपको मिलेंगी।
क्योंकि गुरु शुभ ग्रह हैं और गुरु के ये कारकत्व होते हैं। इसी प्रकार से मंगल की दशा अगर आपकी आ गई और मंगल केंद्र का स्वामी है, तो मंगल को ये कह देना कि साहब अशुभ रिजल्ट हमें हम नहीं मिलेंगे या इसकी अशुभता खत्म हो गई, ठीक है अशुभता खत्म हो गई, जिस भाव में बैठा है उसके अशुभ रिजल्ट वो नहीं करेगा, या जिस भाव को देख रहा है उसके अशुभ रिजल्ट वो नहीं करेगा, उसकी अशुभता खत्म हो गई। लेकिन उसके स्वतंत्र कारकत्व जो है, स्वतंत्र कारकत्व क्या है कि भाई चोट फेट लग सकती है, आदमी में थोड़ी अच्छी खासी एनर्जी हो सकती है, पराक्रम हो सकता है, या कम बल हो सकता है, बल हो निर्बल हो, डिपेंड करता है कि मंगल पीड़ित है या आपका अच्छा है कुंडली के अंदर। पीड़ित है तो आप बहुत निर्बल हो जाएंगे, पीड़ित नहीं है, अच्छी तरह से प्लेस्ड है तो बली हो जाएंगे। तो वो सब चीजें भी देखनी पड़ेंगी आपको। तो कहने का मतलब यह है कि नैसर्गिक रूप से शुभ या अशुभ ग्रह अगर केंद्र के स्वामी हो तो वो अपनी शुभता या अशुभता खो देते हैं, बट रिजल्ट वो देते हैं अपने स्वतंत्र कारकत्वों के हिसाब से। तो स्वतंत्र कारकत्वों का रिजल्ट जो पढ़ना है वो बहुत जरूरी होता है, ये हम लोगों को ध्यान देना चाहिए। इसकी सेकंड लाइन में श्लोक की में ये कहा गया है कि केंद्र भाव में, लगन भाव में उत्तरोत्तर बलि के बारे में दिया गया है। सेकंड लाइन अगर आप देखें तो उसमें उत्तरोत्तर बलि के बारे में दिया गया है। उन्होंने कहा है कि चौथे भाव केंद्र भाव होता है, उससे बलि सातवां भाव और सातवें भाव से बलि दसवां भाव। दसवां भाव केंद्र भाव में सबसे बलि होता है। इसी प्रकार त्रिकोण में उन्होंने कहा है कि पहला भाव लीस्ट बलि, सबसे कम बलि, उसके बाद पांचवां भाव बलि और सबसे ज्यादा बलि नवा भाव। तो त्रिकोण में नवा भाव, केंद्र में दसवां भाव। इसी प्रकार उपचय स्थान आते हैं हमारे। उपचय स्थान कौन से होते हैं? तीसरा, छठा, दसवां और ग्यारहवां, जो वृद्धि के स्थान होते हैं। तीसरे से बला छठी, बलि छठा, छठे से बलि दसवां और दसवें से बलि ग्यारहवां। इसलिए ग्यारहवें स्थान को अशुभ होते हुए भी उसके रिजल्ट को हम अच्छे मान लेते हैं, क्योंकि उपचय स्थान है और उपचय स्थान में सबसे उत्तरोत्तर बलि स्थान है। तो त्रिकोण में नवा, केंद्र में दसवां और उपचय स्थान में ग्यारहवां स्थान सबसे बलि होता है। यही सेकंड लाइन के अंदर बोला हुआ है। तो फर्स्ट लाइन में बोला गया कि नैसर्गिक रूप से शुभ अशुभ ग्रह हों और वो केंद्र के स्वामी हो जाएं तो वो अपनी शुभता या अशुभता खो देते हैं। सेकंड लाइन में उन्होंने उत्तरोत्तर बलि के बारे में बताया है। तो इसके बारे में यही चीज जो मैंने आपको बताई है वो चीज यहाँ इस प्रेजेंटेशन के अंदर लिखी हुई है। आप इसके लिए ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे त्रिकोण है तो लगन सबसे कम बलि है तो उसको प्लस वन नंबर दे दिया, फिफ्थ हाउस उससे बलि है तो प्लस टू नंबर दे दिया, नाइन्थ हाउस उससे बलि है तो प्लस थ्री दे दिया। इस कुंडली में दिखाया गया है। इसी प्रकार से त्रिसडाय हाउस जो हमारे होते हैं इनऑस्पिशियस तीन छह ग्यारह, थर्ड हाउस को माइनस वन दे दिया, छठे को हमने माइनस दो दे दिया, उससे वो बली है, उससे ज्यादा मतलब इनऑस्पिशियस है। और ग्यारहवां हाउस को इनऑस्पिशियस है, उसको माइनस तीन दे दिया। इस तरह केंद्र को दे दिया। चौथा हाउस भी स्ट्रांग है, उसको प्लस वन दे दिया। सातवां हाउस उससे ज्यादा स्ट्रांग है, उसको प्लस टू दे दिया। दसवां हाउस उससे भी स्ट्रांग है तो उसको प्लस थ्री दे दिया। तो इस तरीके से हम लोग केंद्र के केंद्र को मानते हैं कि कैसे ये त्रिजटाय की तो अशुभता बढ़ती है, उपचय भाव में स्ट्रांग हो जाते हैं, केंद्र में उत्तरोत्तर बली होते हैं, त्रिकोण में उत्तरोत्तर बली। तो ये इस श्लोक के अंदर कहा गया है सातवें श्लोक में। तो ये था सातवां श्लोक। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आठवां श्लोक के बारे में बताऊंगा। और इस तरीके से जितने भी श्लोक लघु पाराशरी के अंदर हैं, चालीस के आसपास श्लोक हैं, वो सारे श्लोक मैं आपको बताऊंगा। और वो सारे श्लोक आप जब एक बार देख लेंगे और उनको सुन लेंगे तो मैं मुझे पक्का विश्वास है कि आप सोचेंगे कि आपका ज्योतिष को देखने का नजरिया ही चेंज हो गया है। ये ऐसे श्लोक हैं जिनको जितनी बार पढ़ो उतनी बार ही इनका नया अर्थ मालूम चलता है। तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको इसका अर्थ ठीक से समझाऊं और सही अर्थ समझाऊं। इसके अलावा एक सूचना देनी है कि हम astrology की क्लास, एडवांस astrology की क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, प्लस एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज की क्लास भी स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हों वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, अपना नामांकन करा सकते हैं। शीघ्र हम बैच स्टार्ट करने वाले हैं मई में, मई के एंड में या जून के फर्स्ट वीक में हम लोग उसको स्टार्ट करते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीक।